जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम मानस ज्योतिष ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना ACHARYA RAJ MISHRA। तो 24 तारीख को बुध कर रहे हैं राशि परिवर्तन और जा रहे हैं अपनी स्वयं की राशि मिथुन में। बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है व्यापारिक क्षेत्र में। आप देखेंगे जितने भी व्यापारी लोग हैं, खास करके जिनका व्यापार मेडिकल से रिलेटेड है, मेडिसिन से रिलेटेड है, आयुर्वेद से रिलेटेड है, कृषि से रिलेटेड है या बुक्स से रिलेटेड है, प्रिंटिंग से रिलेटेड है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड है, इन सभी के व्यापार में स्पीड से उछाल देखने को मिलेगा। खैर, बुध एक अच्छे प्लैनेट है और इनका परिवर्तन हमारे जीवन में बहुत सारे परिवर्तन लेकर के आता है। मैं हमेशा कहता रहा हूं। तो 24 तारीख को यह राशि परिवर्तित करेंगे और राशि परिवर्तन करने से मेष से मीन पर्यंत राशियों पर क्या प्रभाव आएगा, इस पर हम चर्चा करेंगे। आ, मीन मेष राशि के लिए बहुत सारी यात्राएं होने वाली है, भाई बहनों से संबंध अच्छे होंगे, प्रादेशिक यात्रा इत्यादि होगी, आपको लाभ प्राप्त होगा। वृष के लिए इंटरव्यू इत्यादि में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होने वाली है, घर में मांगलिक कार्य का आयोजन होगा, मन में आपके प्रसन्नता प्राप्त होगी, इंटरव्यू इत्यादि में सफलता प्राप्त करेंगे और साथ में विदेश यात्रा का योग बनेगा। मिथुन के लिए व्यापार में लाभ होगा, बिगड़े हुए कार्य बनेंगे, मार्केटिंग क्षेत्र में है बहुत सफलता प्राप्त होगी और उसके साथ साथ बुद्धि में अजीब सी एक वृद्धि होगी, एक अलग सी वृद्धि होगी जो आपके लिए लाभ करेगी। कर्क राशि के लिए नुकसान होगा, अचानक लोगों से लड़ाई झगड़ा हो, मन में अशांति प्राप्त हो, बनते हुए कार्यों में विघ्न उत्पन्न हो, ऐसा संयोग है, उसके उपाय पर बात करूंगा। सिंह राशि के लिए परिस्थितियां अच्छी रहेगी, शेयर मार्केट में बहुत फायदा होने वाला है इस टाइम पर, शेयर मार्केट में जरूर पैसा आपको लगाने की आवश्यकता है। कन्या राशि के लिए परिस्थिति बहुत अनुकूल रहने वाली है, नौकरी प्राप्त होगी, व्यापार में लाभ होगा, मन में प्रसन्नता प्राप्त होगी। तुला राशि के लिए धार्मिक कार्यों में मन लगेगा, धार्मिक यात्राएं बहुत सारी होंगी, पूजा पाठ में समय व्यतीत होगा, भाग्य का सहयोग मिलेगा। वृश्चिक राशि के लिए कंपटीशन क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी, बट स्वास्थ्य थोड़ा सा ढीला रहेगा, ये ध्यान रखना होगा। धनु राशि के लिए विवाह हो जाएगा, जीवन साथी को अच्छी सफलता प्राप्त होने से मन में प्रसन्नता रहेगी, अच्छे रिजल्ट आपको प्राप्त होंगे। मकर राशि के लिए यह परिवर्तन अच्छा रहेगा। एक तो मकर राशि के जातकों को थोड़ा ध्यान रखना होगा, संतान इत्यादि की प्राप्ति होगी, मन में प्रसन्नता रहेगी, विदेश यात्रा का योग, प्रेमी प्रेमिका से मुलाकात का योग बन रहा है। कुंभ राशि के लिए संतान प्राप्ति का योग बन रहा है, विद्या अध्ययन में अच्छे से मन लगेगा, विद्या अध्ययन से आपको लाभ भी प्राप्त होगा। मीन राशि के लिए प्रॉपर्टी का सुख आपको प्राप्त होगा, किसी प्रिय से मुलाकात होगी, विदेश यात्रा होगी, आपको नए वाहन की प्राप्ति या वाहन प्रॉपर्टी संबंधित बिजनेस में भी आपको लाभ प्राप्त होगा। जिन लोगों के लिए इनका परिवर्तन बहुत अच्छा नहीं है, उनको प्रत्येक बुधवार को हरी इलायची पांच लेकर के भगवान गणेश जी को चढ़ाना है और उन इलायची को अपने पास रखना है। इस प्रकार की परिस्थिति करेंगे, बुध का राशिपरिवर्तन आपके लिए अच्छा होगा, जीवन सुख समृद्धियों से परिपूर्ण होगा। आप बहुत प्रसन्न रहें, इन्हीं शुभकामना के साथ जय श्री राम। बहुत धन्यवाद।